नेक्स्ट वो वेस्टन नुम्बर 8 है 1.14 वेस्टन नुम्बर 8 ठीक है वो वेस्टन इस सरा से है 6X की पावर 3 प्लस 5X के माइनस 7 ओवर 3X के माइनस 2X माइनस 1 ठीक है जी सबसे पहले आपने इसको डिवाइट करना है तो पहले हमने ये उपर दिग्री 3 है नीचे डिग्री 2 है तो मैंने बता एता अगर उपर दिग्री बढ़ी हो और नीचे डिग्री छोटी हो तो वो इंप्रापर फ्रेक्शन होती है तो यह जो auto question है यह भी improper fraction का question है ठीक है तो improper को पहले आपने क्या बनाना है proper बनाना है proper बनाना के लिए हम क्या करेंगे पहले इसको divide करेंगे divide करने के लिए उपर वाली value को अंदर रखेंगे 6x cube plus 5x square minus 7 इसकी value रहेंगे हम अरपास 3x square minus 2x minus 1 उपर वाली value को अंदर रखेंगे और निचे वाली value से इसको divide करेंगे अब देखें पहले हमने यहां पर देखना आता है constant यहां पर 6 है यहां पर 3 है किस value को multiply करें 6 आता है 3 के साथ तो 3 को किसे multiply करेंगे 2 के साथ 3 2s आ गया हो गया 6 अब यहां x square है और यहां पर x qb है हमने x qb बनाना है square को किसे multiply करेंगे x qb आएगा square को x से simple multiply करेंगे तो हमारा पास 6 x qb आजएगा तो 3 2s आ 6 हो गया और x .- मंटिप्लाइब गया अब प्लास माइनस माइनस हो गया और फोर हो गया और एक्स से मंटिप्लाइब गया तो एक्स स्केर हो गया और यह माइनस तू एक्स इसको आप फिलाल साइट करें इसको इससे मंटिप्लाइब गया तो अब साइन चेंज करें इसका माइनस आ गया इसक और अखकी में और निए सिर्फ हो Méš शॉन आगया उसके बास आ गया डी ये प्लस टू एक्स हॉग्य और माइन्स सेमन अगया अभी ये इंप्रपर क्यों है। इसकी भी डिग्री टू है और इसकी डिग्री भी क्या है टू है अभी भी यह इंप्रापर है तो इसको मजीद और तक्सीम करना है यहीं पर आपके आप मजीद और तक्सीम करेंगे तो यहाँ पर नाइन है तो यहाँ पर नाइन है तो यहाँ पर नाइन है तो यहाँ पर ना 9 और 3 को x के x ke से रहाई Deputy था आ घया 3-2 तो क्या हो 6 ये minus 6x को गया और इसको PLUS MINUS तो यह PLUS MINUS MINUS三 हो गया actually करना क्यो होता है यहां कि जो फैक्टर होता है इसको पारी पारी पहले इससे multiply फ़र इससे multiply और पिर निचे फिर 3 को इससे multiply करना होता है और हमार पास यह आ गया अब इनकी क्या करो sign case करो sign case करने के बाद देख जिया है हमार पास क्या होता है यह cancel हो गया और 6 और 2 कितने हो गया 8 x आ गया और यहां पे आ गया minus 4 आ गया अब इसको आपने लिखना है quotient plus reminder over divisor यह मारा आपका quotient है यह आपका reminder है और यह आपका divisor है ठीक है अब यहां तक note का ले है मैं आगे आपको quotient reminder over divisor लिखने लिखने लिखाता हूँ मैं बलके ऊपर ही लिख देता हूँ question की जगा पर तो आपका पास note ही है quotient plus reminder over divisor लिखने लगा हूँ देखिएगा पहले quotient यह है आपको पास 2x plus 3 यह आपका quotient आगया plus reminder आपका आपका है 8x minus 4 आगया over divisor आपको पास यह है 3x scale minus 2x minus 1 ठीक है जल्दी से यहां तक note करें ठीक है आप करतीब से नीचे ही note किया करें जल्दी से नोट करें ठीक है मैं आगे आपको उताता हूँ कि आगे इस question को next कैसे आपने solve करना है ठीक है जी है अच्छी आप देखें यह question जो है अब यह improper improper से यह proper form में तबदीर तो हो गया इसको आपने question number 1 कह लिए इसको तो आपने छेड़ने नहीं है अब आपने इस इसे को solve करना है इस इसे को भी solve करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा देखेगा 3x square minus 2x minus 1 अब इभी इनके जो हम हमारे पास तो ऐसे फार्टी फ्रैफिल के स्वाल तो ऐसे होते थे x minus 2 यह x plus 3 हो तो हम फिट solve करते थे लेकर यह नीचे ऐसे नहीं दिया हुआ यह तीन वैल्यू है तो इनके पहले हम क्या बनाने पड़ेंगे जोड़े बनाने पड़ेंगे तो जोड़े बनाने के लिए क्या करेंगे आप अब इसको इसे multiply के तो 3 आ गया तो 3 x में से minus x करेंगे तो यह अंदर वाले factor को ठीक है यह जोड़े बनाना आपने 9th class में सिख़्ा हुआ है 3 x के इसको आप करेंगे minus 3 x plus x minus 1 ठीक है आप इन में से common लेंगे नीचे वाले factor में से 8 x minus 4 तो 3 x के 3 common आहे आपके पास 3 x common 3 x common लेंगे तो आपके पास आजेगा 3 x common लेंगे तो x minus 1ında करें इसमेल से plus 1 common लेंगे तो it is x minus 1 अब देख्येगा आपके पास यह value आ गई यह x minus 4 ठीक है अब यह 3 x plus 1 into x minus 1 ठीक है अब ये आगे हमारे पास है अब वही तरीका कार जो पहले question जैसे आपने solve किये है जो last वाला question है जैसे आपने solve किये है वैसे ही इसको solve कर देना है पहले वाले को A का नाम दे देना है A over 3 X plus 1 plus इसको B का नाम दे देना है B over X minus 1 next question आप जो है ना do yourself मैं यहां पे लिखने लगा हूँ आपने इसको खुद ही solve करना है ठीक है यह do yourself ओके जी अब हमारी जो exercise है 4.1 ठीक है हमारी complete होई इंशालला next lecture में 4.2 को solve करेंगे ठीक है जी अगर आप हमारे चैनल पर नहे हैं तो चैनल को subscribe दूर कीजेगा और साथ में बेल आइकन भी दुआ दिए जीगा ताके आपको next आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके शुक्रिया जी अलाफिस